मूवी की स्टार्टिंग एक हॉस्पिटल से होती है, जहां पर एक लेडी अपनी मॉम के साथ हॉस्पिटल आई थी। दरअसल वो प्रेग्नेंट थी और हॉस्पिटल में उस टाइम पर कोई भी नहीं था। इस लेडी का नाम नतालिया होता है। हॉस्पिटल में आते के साथ ही उसकी डिलीवरी का टाइम भी आ चुका होता है। उसकी मॉम एलिना उसके साथ होती है। उसकी तबीयत बहुत ही ज्यादा खराब होना शुरू हो जाती है। हॉस्पिटल में कोई भी ना होने की वजह से उन्हें थोड़ी सी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। दरअसल रात काफी हो चुकी होती है, जिसकी वजह से वहां पे ज्यादा डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होते। वहां पर एक नर्स होती है जो इसकी डिलीवरी करने में हेल्प करती है और उसकी डिलीवरी हो जाती है। लेकिन बच्चे की डिलीवरी होते के साथ ही तीनों लोग बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, क्योंकि उनकी आंखों के सामने एक ऐसा मंजर था जिसके ऊपर वो यकीन नहीं कर पा रहे थे। दरअसल ये बेबी पैदा होते के साथ ही हवा में उड़ने लग जाता है और नतालिया ये देखने के बाद बहुत ज्यादा हैरान हो जाती है। वो अपनी मॉम एलिना से कहती है कि हमारे यहाँ एक एंजल बच्चा पैदा हुआ है, लेकिन एलिना एक बूढ़ी औरत होती है और उसे काफी एक्सपीरियंस होता है। वो देखते ही समझ जाती है कि ये बच्चा एबनॉर्मल है। उसको ये बात समझने में देर नहीं लगती कि ये बच्चा विदाउट ग्रेविटी पैदा हुआ है। एलिना बहुत ही ज्यादा ओवर प्रोटेक्टिव होती है और वो तभी फैसला करती है कि इस हॉस्पिटल को छोड़कर चले जाएंगे, लेकिन उन्हें वहां पर नर्स रोक लेती है और वहां से जाने के लिए मना करती है। नर्स ये समझाने की कोशिश कर रही होती है कि अब ये राइट टाइम नहीं है, क्योंकि अभी डिलीवरी हुई है और काफी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, लेकिन वो लोग उस नर्स की एक भी बात नहीं मानते और फौरन हॉस्पिटल छोड़कर अपने घर पर आ जाते हैं। घर पर आते के साथ ही एलिना नतालिया से एक क्वेश्चन पूछती है जो कि बहुत अजीबोगरीब होता है। वो पूछती है कि इस बच्चे का फादर कौन है, लेकिन नतालिया को ये याद ही नहीं होता कि इस बच्चे का फादर कौन है। एलिना अपनी बेटी से बताती है कि ये बच्चा नॉर्मल नहीं है और इस बात को हमें राज रखना होगा, क्योंकि अगर ये सीक्रेट हमारा बाहर निकल गया तो इस बच्चे के लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। इसके बाद दोनों माँ बेटी मिलकर उस बच्चे का नाम सेलेक्ट करते हैं जिसका नाम ऑस्कर रख दिया जाता है। लेकिन ऑस्कर सच में एक नॉर्मल बच्चा नहीं था और उसे संभालना बिल्कुल भी आसान नहीं था। जब भी ऑस्कर को अकेला छोड़ा जाता था वो छत से चिपक जाया करता था, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ये देखने के बाद एलिना अपने पोते के लिए एक बेड बनाती है जिसकी वजह से वो बच्चा जमीन पर ही रहे और छत के ऊपर भी बहुत सारी ऐसी चीजें लगा देती हैं जिससे बच्चे को कोई भी नुकसान ना हो पाए। दोनों को इस बात का भी डर था कि अगर किसी दिन बाय चांस इसको अकेला छोड़ दिया तो हो सकता है ये ऊपर हवा में उड़ जाए और स्पेस के अंदर पहुंच जाए। इस वजह से एलिना और एगाथा बहुत ही ज्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं अपने बेबी के लिए। जैसे जैसे समय बीतता जाता है ऑस्कर बड़ा हो जाता है और थोड़े समय बाद वो तकरीबन आठ साल का हो जाता है। विदाउट ग्रेविटी पैदा होने की वजह से उसे घर पे ही रखा जाता था। उसकी नानी उसे कभी भी बाहर नहीं जाने दिया करती थी। घर पे रहने की वजह से वो ज्यादातर कार्टून्स देखा करता था और उसे सिर्फ सुपरमैन की ही कार्टून्स पसंद थी और अपने आप को भी वो एक सुपरमैन ही समझा करता था। कई बार ऑस्कर अपनी मदर नटालिया से पूछता था कि उसे वो लोग बाहर क्यों नहीं जाने देते। उसकी इस बात को हमेशा इग्नोर कर दिया जाता था। कई दफा वो खिड़की से झांक कर बाहर देखा करता था, जहां पर वो नॉर्मल इंसानों को बात करते हुए और चलते फिरते हुए देखता था। उसे वहां पर ऐसे बहुत सारे बच्चे नजर आते थे जो स्कूल जाया करते थे।
उसके दिल में बहुत बार हसरत पैदा होती थी कि वो भी बाहर जाकर खेले, स्कूल जाए, लेकिन ऐसा वो नहीं कर पाता था क्योंकि उसकी नानी उसको बाहर नहीं जाने दिया करती थी। वो बाकी बच्चों की तरह एक नॉर्मल जिंदगी बिताना चाहता था और उसे हमेशा ये डर लगता था कि वो जिंदगी भर शायद इसी कमरे के अंदर ही रहेगा। उसकी नानी उसे स्कूल जाने के लिए भी मना करती है और साथ में ये भी कहती है कि तुम्हें घर पर रहकर ही अपनी स्टडी करनी होगी। ये देखने और सुनने के बाद ऑस्कर की मदर बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है और वो अपनी मदर से कहती है कि हम आखिर कब तक इसे घर में बंद करके रखेंगे और कब तक हम इसे लोगों से छुपाते रहेंगे। इसके बाद ऑस्कर की मदर उसके लिए एक जैकेट तैयार करती है जिसके अंदर वेट यानी कि कुछ पत्थर डाल दिए जाते हैं ताकि वो बाहर निकलने के बाद बिल्कुल भी उड़ ना सके। और ये देखने के बाद उसकी मदर उसे ऐसा करने से रोकती है, लेकिन वो अपनी मदर की एक भी बात नहीं सुनती और उसको वो बाहर ले जाती है। बाहर ले जाने के बाद वो ऑस्कर से बात करती है और उससे कहती है कि सुपरमैन की तरह तुम भी अपना राज किसी से भी नहीं शेयर करोगे, इसे हमेशा एक सीक्रेट रखोगे, वरना वो भी कभी सुपरमैन नहीं बन पाएगा। एक दिन वो अपनी मदर के साथ मार्केट को सामान परचेज करने के लिए जाता है और वहां पर वो अपनी मदर से थोड़ी देर के लिए छूट जाता है, जिसकी वजह से वो वहां पर एक छोटी बच्ची से जाकर मिलता है जिसका नाम अगाथा होता है। ऑस्कर उससे टकरा जाता है, जिसकी वजह से उस बच्चे के हाथ में रखा सामान जमीन पर गिर जाता है। ये देखने के बाद अगाथा ऑस्कर के ऊपर बहुत चिल्लाती है और अपना सामान उठाती है। उस सामान में से दो पानी की बोतल निकालकर वो ऑस्कर के हाथ में थमा देती है और कहती है कि तुम्हारी पनिशमेंट ये है कि तुम इन बॉटल्स को मेरे साथ मेरे घर तक छोड़ने जाओगे। ऐसा करने से ऑस्कर उसको मना कर देता है, लेकिन अगाथा छोटी होने के बावजूद भी उसको बहुत ज्यादा इंसिस्ट करती है और मना लेती है। अपनी मदर को आसपास ना पाकर ऑस्कर उसके साथ उसके घर उसको छोड़ने के लिए चला जाता है। अब ऑस्कर के हाथ में दो पानी की बॉटल्स होती हैं और उसकी पॉकेट के अंदर पत्थर भी रखे हुए होते हैं, जिसकी वजह से वो अपने आप को बहुत ज्यादा हैवी फील कर रहा होता है। तो तभी वो अपनी पॉकेट से दोनों पत्थर निकाल कर जमीन पर फेंक देता है। रास्ते में चलते चलते ऑस्कर की फ्रेंडशिप अगाथा से हो जाती है और वो उसके घर पहुंच जाते हैं। अपने घर पहुंचने के बाद अगाथा उससे पानी की बॉटल्स मांगती है, लेकिन ऑस्कर उसको पानी की बॉटल्स देने से मना कर देता है, क्योंकि उसको ये अच्छी तरह से मालूम होता है कि अगर उसने ये सारी बॉटल्स उसको दे दी तो वो पूरी तरह से खाली हो जाएगा और बिल्कुल भी वेट ना होने की वजह से वो हवा के अंदर उड़ना शुरू हो जाएगा। एगाथा बहुत ही ज्यादा इंसिस्ट टाइप की लड़की होती है और उसके हाथों से पानी की बॉटल्स छीन लेती है। जैसे ही वो पानी की बॉटल्स उसके हाथ से लेती है वो हवा में उड़ना शुरू हो जाता है। लकीली जहां पर ऑस्कर खड़ा हुआ होता है वहीं पर एक सनशेड लगा हुआ होता है, जिसकी वजह से वो ज्यादा ऊपर नहीं उड़ पाता। ये देखने के बाद एगाथा बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाती है कि ये मेरे सामने क्या हो रहा है और बहुत जोर से सुपरमैन चिल्लाती है, लेकिन ऑस्कर उससे हेल्प मांगता है। ये सुनने के बाद एगाथा अपने घर में जाती है और वहां से एक बैग लेकर आती है जिसके अंदर स्टोन्स भरे हुए होते हैं। वो स्टोन्स जैसे ही ऑस्कर को देती है, ऑस्कर दोबारा से जमीन पर आकर खड़ा हो जाता है।
और ऑस्कर उससे कहता है कि तुम्हें मुझसे प्रॉमिस करना होगा कि ये सीक्रेट तुम किसी के साथ भी शेयर नहीं करोगी। ऑस्कर के खो जाने की वजह से उसके घर के अंदर उसकी नानी और मदर बहुत ही ज्यादा टेंशन में होती हैं, परेशान होती हैं। लेकिन तभी थोड़ी देर बाद ऑस्कर उस बैग के साथ अपने घर पर पहुंच जाता है जो उसे एगेथा ने दिया था। ऑस्कर की मदर उससे उस बैग के बारे में पूछती हैं तो ऑस्कर सारी बातें अपनी मदर को बता देता है। तभी उसकी मदर उससे ये पूछती है कि तुमने अपना राज उस लड़की को तो नहीं बता दिया, लेकिन ऑस्कर यहाँ पर झूठ बोल जाता है कि मैंने उसको ऐसा कुछ भी नहीं बताया। इस इंसिडेंट के बाद ऑस्कर और एगेथा काफी दिनों तक एक दूसरे से मिलते रहा करते थे, लेकिन एक दिन ऑस्कर की मदर को ये बात पता लग जाती है कि एगेथा उसके सीक्रेट के बारे में जान चुकी है, जिसकी वजह से उसे बहुत गुस्सा आता है। इसके बाद एगेथा ऑस्कर के घर पर मिलने के लिए आया करती थी, लेकिन उसकी मदर नेटालिया उसको मना कर दिया करती थी कि ऑस्कर घर पर नहीं है या वो तुमसे मिलना नहीं चाहता। इसकी वजह से ऑस्कर ज्यादातर अपनी विंडो पर समय बिताने लग गया था और इसकी वजह से आसपास के नेबर्स की निगाह ऑस्कर के ऊपर पड़ जाती है। इसके बाद वो सोचते हैं कि शायद ऑस्कर की मदर और उसकी ग्रैंड मदर शायद इसके ऊपर बहुत ज्यादा टॉर्चर करती हैं, इसको घर में बंद करके रखती हैं, क्योंकि ऑस्कर स्कूल भी नहीं जाया करता था। यही सारी बातें सोचकर वो सारी लेडीज पुलिस को इन्फॉर्म कर देती हैं कि यहाँ पर एक बच्चा है जिसको टॉर्चर किया जाता है, उसको स्कूल नहीं जाने दिया जाता। नेक्स्ट डे देखते हैं कि यहाँ पर पुलिस आ जाती है और पुलिस सारी इन्वेस्टिगेशन के बाद उन लोगों को वार्न करती है कि तुम्हें ऑस्कर को स्कूल जरूर भेजना पड़ेगा। इसी वजह से ऑस्कर की मदर उसका एडमिशन स्कूल के अंदर करा देती हैं और उनको इस बात का भी इल्म हो जाता है कि ऑस्कर अपनी लाइफ कभी भी नॉर्मल इंसानों की तरह नहीं जी पाएगा। बार-बार उन्हें ऑस्कर का ख्याल आ रहा होता है, जिसकी वजह से नटालिया और एलिना बहुत ही ज्यादा उदास होती हैं, वो रो रही होती हैं। इसके बाद नेटालिया और एलिना एक चीज डिसाइड करती हैं कि हमें इस जगह को छोड़ देना चाहिए, जिसकी वजह से ऑस्कर को ज्यादा परेशानियों का सामना ना करना पड़े। वो एक दूसरी लोकेशन पर काफी दूर जाकर शिफ्ट हो जाते हैं। कुछ सालों बाद का फिर सीन दिखाया जाता है जहां पर ऑस्कर पूरी तरह से जवान हो चुका होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि उसकी मदर ओल्ड हो चुकी होती है और उसकी नानी की डेथ हो चुकी होती है। इसके बाद हम देखते हैं कि ऑस्कर के पास वही पिंक कलर का बैग होता है जो उसे एगाथा ने दिया होता है। वो इस बैग को कभी भी अपने से दूर नहीं किया करता था। इवन कि उसे इस बैग से इतना ज्यादा लगाव था कि वो सोते वक्त भी इस बैग को अपने साथ लेकर सोया करता था। उसका लाइफस्टाइल अभी भी वही है जो बचपन से वो जी रहा था। ऑस्कर और उसकी मदर एक दूसरे का बहुत ज्यादा ख्याल रखते थे, लेकिन अंदर ही अंदर ऑस्कर घुट रहा होता है। उसे इस जिंदगी से बहुत ज्यादा परेशानी होने लग जाती है, वो फेडअप हो जाता है। वो अपने इस सीक्रेट को छिपाते छिपाते परेशान हो चुका था। तभी वो सोचता है अगर मेरी इस एबिलिटी के बारे में दुनिया को पता लग जाए तो मैं बहुत जल्द फेमस हो सकता हूँ, क्योंकि उसका सुपर हीरो सुपरमैन था और इसी वजह से वो सोचता था कि अगर ये बात दुनिया के सामने खुल जाए कि मैं एक Man Without Gravity हूँ तो शायद मेरे ऊपर भी फिल्म्स बनेंगी और मेरे ऊपर भी बुक्स लिखी जाएंगी। जब ये बात उसकी मदर को पता लगती है तो वो उसे समझाती है कि तुम ऐसा कुछ भी नहीं करोगे, क्योंकि उसकी मदर को ऐसा लगता था कि अगर ये सीक्रेट दुनिया के सामने आ गया तो ऑस्कर को मैं हमेशा के लिए खो सकती हूँ। ऑस्कर कुछ समय के लिए सब्र तो कर लेता है, लेकिन धीरे-धीरे उसका पेशेंस खत्म होने लग जाता है।
तभी वो टीवी पर एक टैलेंट शो की रिक्रूटमेंट देखता है, जहाँ पर लोगों के टैलेंट को दिखाया जाता था। ये देखने के बाद ऑस्कर अपने घर को छोड़कर अपनी मदर को बिना बताए उस टैलेंट शो में पहुँच जाता है। जैसे ही वो अपना टैलेंट दुनिया के सामने दिखाता है, वो शो उसी रात पूरी तरह से सुपरहिट हो जाता है और यही चीज उसकी मदर भी टीवी पर देख रही होती है, जिसकी वजह से उसकी मदर अपने आप को बहुत ज्यादा हेल्पलेस फील करती है, क्योंकि ऑस्कर रातों रात एक सुपरस्टार बन चुका था। सभी लोगों को ये बात पता लग चुकी थी कि ऑस्कर Man Without Gravity है, यानी कि एक सुपरमैन की तरह ही वो इंसान है। अगले दिन ऑस्कर एक आदमी से मिलता है जो कि एक कंटेंट मैनेजर होता है। इस आदमी का नाम डेविड होता है और वो ऑस्कर से कहता है कि मैं तुम्हारी फेमस होने में हेल्प कर सकता हूँ। वो ऑस्कर से साथ ही ये भी कहता है कि हम बहुत बड़े-बड़े दुनिया भर के अंदर शोज करेंगे जिसकी वजह से तुम पूरी दुनिया के अंदर फेमस हो जाओगे। फिर वो ऑस्कर को एक जगह लेकर जाता है जो बहुत आलीशान होती है और ऑस्कर से वो कहता है कि ये जगह अब तुम्हारी है और डेविड उससे एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करवा लेता है क्योंकि ऑस्कर भी फेमस होना चाहता था, इसलिए वो साइन कर देता है। दोनों मिलकर बहुत बड़े-बड़े शोज करते हैं जिसकी वजह से ऑस्कर पूरी दुनिया में फेमस हो जाता है। हर जगह ऑस्कर के शोज ही चल रहे होते हैं और इन्हीं शोज के चलते उसको नाम दिया जाता है the man without gravity. David और ऑस्कर बहुत सारे शोज कर चुके होते हैं और इसी की वजह से उन्होंने नाम, इज्जत, शोहरत और पैसा बहुत ज्यादा कमा लिया था। कुछ समय के बाद ऑस्कर को रियलाइज होता है कि जैसा कि वो बचपन में सोचता था कि मैं एक सुपर हीरो बनूँगा, सुपरमैन की तरह, वो ऐसा नहीं है। तभी वो डेविड से कहता है कि मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बनना चाहता था, मैं सिर्फ एक हाथों की कठपुतली बनकर रह गया हूँ, मैं कोई सुपर हीरो नहीं हूँ और मैं सिर्फ एक लोगों का एंटरटेनमेंट बन करके रह चुका हूँ। क्योंकि लोग कभी उसे फोटोशूट में बुलाया करते थे, कभी कमर्शियल शूट कराने के लिए बुलाते थे और कुछ समय बाद ही वो इस लाइफ से भी फेड अप हो चुका होता है। हालाँकि उसके ऊपर भी बहुत सारी बुक्स लिखी जाती हैं, डॉक्यूमेंट्रीज बनाई जाती हैं, शॉर्ट मूवीज बनाई जाती हैं और कुछ मैगजीन के अंदर तो उसकी मदर और उसकी ग्रैंड मदर को बहुत ही ज्यादा बुरा कैरेक्टर साबित कर दिया गया था। इन बातों के चलते ही ऑस्कर अपना एक लास्ट शो करता है जहाँ पर उसे एक एंजल का कॉस्ट्यूम पहनाया जाता है जो कि ऑस्कर को बहुत ज्यादा बुरा फील हो रहा होता है। बुरा लगने की वजह से ऑस्कर ऑडियंस को बहुत ही बुरा भला कहना शुरू कर देता है। इसके बाद वो अपनी मॉम के पास जाता है और उनसे कहता है कि मैं ये सारी चीजें छोड़ने का फैसला कर चुका हूँ। इसके बाद हम देखते हैं कि ऑस्कर डेविड के पास वापस जाता है। वो डेविड से कहता है कि लास्ट शो के बाद से मैं मशहूर नहीं रहा और मैं ये काम छोड़ना चाहता हूँ, लेकिन डेविड उससे कहता है कि तुम इस काम को ऐसे ही नहीं छोड़ सकते क्योंकि तुमने मेरे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। लेकिन ऑस्कर अपनी जिंदगी से परेशान हो चुका था। वो डेविड से कहता है कि तुम लोगों से जाकर ये कह सकते हो कि ऑस्कर अब मर चुका है या फिर हवा में कहीं उड़कर चला गया है जिसके बारे में मुझे कुछ भी मालूम नहीं। इसके बाद वो अपनी मॉम के पास जाता है और उनसे भी गुड बाय कह देता है क्योंकि वो इस लाइफ से परेशान हो चुका था। अगले ही दिन हम देखते हैं कि न्यूज के अंदर ये न्यूज चल रही होती है कि the Man Without Gravity अब मर चुका है। लोग उसके ऊपर तरह तरह की अटकलें लगा रहे होते हैं और ऑस्कर की माँ भी अब अकेला रहना शुरू कर देती है। ऑस्कर के जाने की वजह से ऑस्कर के घर पर बहुत सारे लोग उसकी इंक्वायरी करने आया करते थे, न्यूज़ रिपोर्टर्स आया करते थे, लेकिन ऑस्कर की मदर उनको कुछ भी नहीं बताती थी। इसी तरह कई साल निकल जाते हैं और इसी दौरान ऑस्कर की मदर की भी डेथ हो जाती है। लेकिन कुछ समय बाद हम देखते हैं कि ऑस्कर अभी भी ज़िंदा है। दरअसल वो एक व्हील चेयर पर अपनी लाइफ गुजार रहा है और उसने अपनी शेविंग भी बहुत ज़्यादा बढ़ा ली थी, जिसकी वजह से लोग उसे बिल्कुल भी ना पहचान सके। वो अपना नाम भी चेंज कर चुका था और इसी के साथ साथ वो एक जॉब भी करता था जो कि एक होटल के अंदर एक रिसेप्शनिस्ट की जॉब मिली थी। उसका बिहेवियर लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, जिसकी वजह से लोग उसको पसंद करते थे। एक दिन होटल के अंदर उसकी बचपन की फ्रेंड एगेथा उसको मिल जाती है। ऑस्कर उसको नहीं पहचान पाता, लेकिन एगेथा उसको पहचान जाती है क्योंकि ऑस्कर ने वो बैग अभी भी अपने साथ रखा हुआ था जो बचपन में एगेथा ने उसको दिया था, जिसकी वजह से वो अभी भी ज़मीन पर था। एगेथा उसका पीछा करना शुरू करती है और उसको ये भी पता लगता है कि ऑस्कर ने अभी तक शादी भी नहीं की है। एगेथा अपनी पहचान बता देती है, जिसकी वजह से दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। साथ ही हमें यह भी पता लगता है कि एगेथा की ज़िंदगी बहुत ही ज़्यादा बुरी गुजर रही होती है। वो अपनी लाइफ से बहुत ज़्यादा परेशान थी, क्योंकि वो पैसे कमाने के लिए एक ऐसे प्रोफेशन में चली गई थी जिसको लोग बहुत बुरा समझते हैं। दरअसल वो जिस्म फरोशी के धंधे में उतर चुकी थी, जिसकी वजह से ऑस्कर उसे डेली एक अलग आदमी के साथ देखा करता था और अंदर ही अंदर वो बहुत ही ज़्यादा रोया करता था। लेकिन ऑस्कर इसके बावजूद भी कई बार अपनी दिल की बात एगेथा को बताना चाहता था, लेकिन एगेथा अब बहुत ज़्यादा बदल चुकी होती है, जिसकी वजह से वो ऑस्कर की बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करती, उसे इग्नोर कर देती है। दरअसल एगेथा की इस लाइन में पढ़ने की वजह ये थी कि उसने अपनी ज़िंदगी बहुत मुश्किल से गुजारी है और ऑस्कर भी उसको छोड़कर जा चुका था, जिसकी वजह से वो टूट चुकी थी। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है, वो दोनों आपस में एक दूसरे को समझना शुरू कर देते हैं और आपस में शादी कर लेते हैं। और शादी के बाद वो उसी घर में चला जाता है जहाँ पर वो बचपन में रहा करता था। और दोस्तों, ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। अगर आपको ये फ़िल्म पसंद आई तो दोस्तों कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और नेक्स्ट मूवी एक्सप्लेनेशन आप कौन सी चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।